महान दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। बहनों भाइयों, मैं आपसे इनका परिचय कराना चाहता हूं। ये पिछड़े समाज के बड़े नेता हैं। आपने इनको टीवी पे कम देखा होगा, आपने इनको ग्लैमर और लाइमलाइट में कम देखा होगा। ये बदायूं से लेकर जालौन तक की जो पट्टी है उसमें केशव देव मौर्य अपने समाज में बड़ा नाम है और अपने समाज में इनकी बड़ी इज्जत है। इन्होंने एक पार्टी बनाई, उसका नाम है महान दल। काफ़ी समय से सक्रिय हैं और इस बार समाजवादी पार्टी के साथ अलायंस में हैं और अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। आज हमारे विशेष अनुरोध पर इस कार्यक्रम में सम्मिलित हुए हैं। केशव जी, बहुत शुक्रिया आपका। कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं केशव देव मौर्य और केशव मौर्य में, तो कई बार बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है लोगों को।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं तो खैर आपको लंबे समय से जानता हूँ। क्या कारण है कि आप लोगों की पार्टियां जो एक समाज पर आधारित पार्टियां हैं वो आज इतनी ताकतवर हो गई हैं कि बड़े-बड़े दलों को उनके साथ जुड़ना पड़ रहा है? लेकिन देखिए, स्वीकार कोई नहीं कर रहा, लेकिन आवश्यकता सबको है आपकी।
जी बहुत बहुत धन्यवाद ब्रजेश जी, आपने महान दल के बारे में मेरे बारे में बताया। ये सच है कि मैं तेरह साल से लगातार लगा हूँ। मेरा भी नाम केशव प्रसाद मौर्य है। जब मैंने पार्टी बनाई थी 2007 में, तब इस केशव प्रसाद मौर्य जो बीजेपी में है उनका जन्म नहीं हुआ था। और 2015 में 16 में मुझे बीजेपी के बड़े नेता ने बुलाया और मुझसे कहा कि आप पार्टी बंद करिए और मेरी पार्टी में आइए। मैंने कहा मैं आपकी पार्टी में आने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमारे जो समाज का प्रतिनिधित्व और उन्हें हक अधिकार और न्याय आपकी पार्टी से न कभी मिल पाया था न आगे मिलेगा, इसलिए मैं आपकी पार्टी में विलय नहीं कर सकता। गठबंधन किसी भी पार्टी से करने में मुझे ज़्यादा गुरेज नहीं है, मैं सोचूंगा उस विषय में, लेकिन मैं विलय नहीं करूंगा। विलय इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि जब हमारे समाज के साथ अन्याय हो रहा है, इस समय बीजेपी की सरकार में तमाम अन्याय हुए, तमाम घटनाएं, मैं दर्जनों घटनाएं गिना सकता हूं। किसी को न्याय छोड़िए, किसी भी घटना में भारतीय जनता पार्टी के नेता जिन्होंने शाक्य सैनी कुशवाहा मौर्य समाज का 2017 में एक बड़ा वोट बैंक लिया था, उन्होंने उस घटना में कहीं भी जाने की जरूरत नहीं समझी। केशव प्रसाद मौर्य, स्वामी प्रसाद मौर्य UTTAR PRADESH में मंत्री हैं, कैबिनेट मंत्री और डिप्टी सीएम हैं, लेकिन ये सब लोग भी अभी सीतापुर में एक छोटी बच्ची के साथ बलात्कार हुआ, हत्या हुई, उसे एक रुपया कंपनसेशन नहीं दिलाने गए, ना न्याय दिलाने गए। मैं गया वहाँ। उसके अलावा करमवीर शाक्य के साथ कासगंज में चाकू मारा गया, दबंगों ने चाकू मारा, लेकिन कोई नहीं गया। तो जब ये एक रुपया नहीं दिलाते, कोई बीजेपी का नेता समाज के साथ, जो शाक्य सैनी कुशवाहा मौर्य समाज का एक बड़ा वोट बैंक है, जिसे 2017 में
केशव जी, जो लोग आज आपको सुन रहे हैं, मैं एक बड़ा गंभीर प्रश्न आपसे करना चाहूँगा कि जिस समाज की आप राजनीति करते हैं, मौर्य, कुशवाहा, शाक्य, सैनी, विशेष तौर पर ये जो कम्युनिटी है, इस कम्युनिटी को क्या राजनीतिक तौर पर परेशानी है?
जी। जी। जी।
सत्ता में क्या इनको हिस्सेदारी मिल रही है? आपको अलग पार्टी बनाने की क्या आवश्यकता पड़ी?
पहले, आज से बहुत दिन पहले जब बसपा नहीं बनी थी तो ये वोट बैंक बीजेपी के साथ था, शाक्य सैनी कुशवाहा मौर्य। ये ये इस देश की दुर्भाग्य है कि इस देश में जातियां हैं और जातियों को कोई नकार नहीं सकता। जातियों के हिसाब से न्याय मिलता है, जातियों के हिसाब से नौकरी मिलती है, जातियों के हिसाब से व्यवहार होता है।
जी।
जब धीरेन्द्र सिंह ने पाल समाज के बेटे की हत्या की तो बीजेपी के एक नेता विधायक जी सुरेंद्र सिंह जी रो रहे थे उसे बचाने के लिए, और उसे बचाया और उसके ऊपर हमारे प्रदेश अध्यक्ष बीजेपी फूल फेंक रहे थे उस विधायक जी के ऊपर। लेकिन जब अन्याय होता है शाक्य सैनिक कुशवाहा मौर्य समाज नहीं, वह एक अलग समाज है, यादव समाज से मिलता जुलता समाज है।
ये पाल समाज भी आपके लोगों में ही आता है? जी।
मैं एक घटना बता रहा हूँ।
जी।
इसी तरह से UTTAR PRADEsh में चार पाँच साल पहले घटना हुई थी। पंडित विवेक तिवारी नाम के एक व्यक्ति जो एप्पल कंपनी मैनेजर थे, उनकी पुलिस ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। वो रात के अंधेरे में किसी महिला दोस्त के साथ शहीद पथ पे थे। अब वो पता नहीं क्या कर रहे थे, मुझे नहीं पता। पुलिस ने क्यों गोली मारा ये भी मुझे नहीं मारना चाहिए, क्योंकि न्याय का, इस न्याय का देश है, यहाँ कोर्ट न्याय करी ये होना चाहिए। लेकिन पुलिस ने गोली मारा। सुबह केशव प्रसाद मौर्य छः बजे, स्वामी प्रसाद मौर्य छः बजे पहुंच गए उनकी पत्नी का आंसू पोंछने। उनकी बेटियों के एक करोड़ रुपए पचास पचास लाख रुपए करके उन्हें दिए गए, एक फ्लैट दिया गया और ढाई लाख रुपए महीने की नौकरी दी गई। लेकिन जब यही घटनाएं शाक्य सैनी कुशवाहा मौर्य समाज हो, साथ होती है, जो साढ़े चौदह परसेंट वोट बताया गया था जब केशव प्रसाद मौर्य को सीएम का चेहरा बनाया गया, बीजेपी ने बनाया, तब उन्हें ये सुविधाएं नहीं मिलती, उनसे कोई बात करने नहीं जाता, उनके दुख दर्द को बांटने नहीं जाता। तो इतना बड़ा वोट बैंक है, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में उनकी भी आवाज़ कोई ना कोई उठाने वाला होना चाहिए। मैं उनका आवाज़ तेरह साल से उठा रहा हूँ, हर घटना में।
एक सवाल है मेरे पास, आपने अखिलेश यादव को क्यों चुना जब आपके पास और भी विकल्प थे? तो
मेरे पास कोई विकल्प नहीं थे। और विकल्प कौन था? भारतीय जनता पार्टी कौन सा विकल्प है जिनके बुल और बुलडोजर फ्री हैं, जहां जिसके ऊपर चढ़े। जब धीरेन्द्र सिंह हत्या करते हैं तब बुलडोजर घर बैठ जाता है। जब टेनी पत्रकारों को धमकाते हैं इनके मंत्री, राज्य मंत्री, जब उनका बेटा किसानों पर गाड़ी चढ़ा देता है तब ये नहीं जाते। योगी जी के ऊपर खुद आपराधिक मुकदमे थे, उनका घर तोड़ने कोई आ, उनका बुलडोजर नहीं जाता। केशव प्रसाद मौर्य के ऊपर खुद मुकदमे थे, उनके ऊपर बुलडोजर नहीं जाता।
आप अपना राजनीतिक भविष्य केशव जी क्या देखते हैं?
जी सर,
आप इस वक्त राजनीतिक तौर पर कहाँ खड़े हैं और आने वाले वर्षों में खुद को UTTAR PRADEsh की राजनीति में आप कहाँ देखना चाहते हैं?
देखिए, हमारा समाज एक बड़ा वोट बैंक है। केशव प्रसाद जब 2007 में ये वोट बैंक बीएसपी के साथ गया था, उसके पहले भी बीएसपी के साथ गया, लेकिन 2007 में पूरा वोट बैंक बीएसपी के साथ गया तो बीएसपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। यही वोट बैंक 2017 में केशव प्रसाद मौर्य को मुख्यमंत्री बताकर वोट लिया गया तो बीजेपी की पूर्ण बहुमत की सरकार बनी।
जी।
और आज ये वोट बैंक पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी से नाराज है और महान दल के महान दल पुल का काम कर रही है और ये समाजवादी पार्टी के साथ पूरी तरह से जा रहा है। इस समय किसी कोई शक नहीं है कि UTTAR PRADESH में समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी।
केशव जी एक बात बताएं, ये मीडिया आपको इतना इग्नोर करता है, आपको बुरा नहीं लगता?
नहीं, मीडिया, अब मीडिया के ऊपर कोई, मैं, मेरा कोई कंट्रोल तो है नहीं। अब आप, आपको एक बात बताऊं, अध्यक्ष जी की शूटिंग, अध्यक्ष जी के दौरान इंटरव्यू के दौरान मैंने एक सवाल उठाया कि UTTAR PRADESH में जो केशव प्रसाद मौर्य, स्वामी प्रसाद मौर्य, ये कठपुतली हैं, ये अछूत मंत्री हैं, इन्हें कलराज मिश्रा ने इनका हाथ झटक दिया अछूत समझ के, इन्हें स्टूल पर बैठाया जाता है। और उसके अलावा मैंने एक सवाल उठाया कि मैं भगवान राम का बेहद सम्मान करता हूं, भगवान राम के अस्तित्व पर कोई सवाल नहीं खड़ा कर रहा हूं, लेकिन मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि अयोध्या में खुदाई के दौरान जो कोरोना काल में चोरी चोरी खुदाई हुई, वहां बुद्ध स्तूप निकले, भगवान बुद्ध की मूर्तियां निकली। उन्हें बीजेपी ने, बीजेपी सरकार ने उन बुद्ध मूर्तियों को तोड़ दिया, तोड़कर नालों में फेंकवा दिया। अगर ये बात गलत है तो केशव प्रसाद मौर्य और स्वामी प्रसाद मौर्य जो बुद्ध के वंशज हैं, सम्राट अशोक महान के वंशज हैं, उनके खून है, वो कह दें कि ये बात केशव देव मौर्य गलत बोल रहा है, मैं महान दल बंद कर दूंगा, उनके घर झाड़ू पोछा करूंगा। लेकिन उसके बावजूद बीजेपी के नेता मौन है। क्यों मौन है? दाल में काला नहीं है क्या? अगर मैं कोई सवाल नेशनल चैनल पर, आपके चैनल पर फिर से सवाल खड़ा कर रहा हूं कि मैं कह रहा हूं कि भगवान राम का अस्तित्व अगर न होता, अयोध्या में भगवान राम पैदा न होते, तो सुप्रीम कोर्ट उनका मंदिर ना बनाता, इतना बड़ा कोर्ट निश्चित बनाता।
जी मैं समझ गया आपका मुद्दा, मैंने आपकी बात समझ ली। मैं अरुण राजभर को।